आपने सब्सक्राइब की आप लोगों की समस्क्राइब के क्लास हम करेंगे कल तो एट लिस कुछ चार यापनूश दिन में क्लास लूँगा आप लोगों की रिजनिंग गरी तो चे या साथ नमबर के आप लोग को हर एक बच्चे को इसने से कोशन आते हैं, ट्रैफिक बालों को जादे आएंगे जीए आई टी वालों को तिन चार आेंगी ट्रैफिक बालों को दस बरां आ laugh लिए इसके लिए ही, कलरेंगे इस कि प्लास उसका जो टाइम रहेग Google शाम का रहेगा टाइम शाम कहने की मतलब इस टाइम नहीं होगी ग्लास की उसकी क्लास नो वीस वे और आप लों की कल सेक्लास वोगी कंप्यूटर की चर वरी तो रीजनिंग आप लोग का समझने वाला एक सब्जेक्ट है आप लोग का तो इसको आप लोग प्लीज समझ लेना एक वार समझ होगे उसके बाद जरूरत नहीं पड़ेगी आप लोग को ट्रिप लेस्वी एच्पी पीएस्टी लेवल के एक्जाम को के लिए रीजनिंग को पढ़ने की दवारा से ठीक है तीन या चार्ट ओपिक आप लोग को आते हैं वस उसको ध्यान से समझ लेना और यूट्यूब के स्टूडेंट हैं प्लीज अगर आप में से कोई स्टूडेंट अगर रेस्णिंग सीखना चाहता है तो प्लीज मुझे इस नमबर पे वाट्सेप कर देना तो मैं बता दूंगा क्लास कब होगी कहां प्लीज दे दूंगा बाकी कोई क्लास फ्री नहीं मिलेगी आखि सारे क्लास आप लोग की पेड रहेंगी और ट्राफिक इंस्पेक्टर का कोई स्टूडेंट होगा तो प्लीज आज मिले मैसेज करना आप लोग ठीक है आप लोग को भी परवाइट करवाओंगा मैं आप लोग को थोड़ा सा रुखना बड़ेगा ठीक है तो वास का जो टॉपिक है वो पद प्रिचे का है और पंकत जी आपको मैं आज दे दूंगा सारी ड्राइफ ठीक है मुझे कन थोड़ा माइंड से स्कित होगी आज मिल जाए अपर प्रिचे है आप लोग का पर परिचे क्या होता है यहां से सिद्धा कोश्टन पूछा जाता है कि ये क्यों है क्या होलों को यूज कि यूज कर जा रहे हैं ऊए पद प्रिचे का मतलब होता है वाक्य में परियुक्त किसी एक पद अध्वा सभी पदों का व्याकरण की दिरिष्टी से प्रिच्या देना यह आप लोग का प्रिच्या कहलाता है तो यह कुछ भी नहीं है आप लोगोंने सारी चीज़ें पड़ी हुई है तो जैसे यहाँ प लोगों ने पड़ी थी आप लोगों को जस्समें जब प्रिचे में कोशिजन आते हो यह कुछ बीपोछ लिया जाएगा यहां से आप लोगों से पूछाताइगा कि बताओů मोहन क्या है बताओ यह क्या चीज़ है खाऔहाần है क्या चीज़ था तो मौहन की यहां पर दो आप लोगं को क्या बनेगी क्या बनेगी में अप्लों को यहां पर डैफिनेशन एक तो बन जाएगी आपकी ब्यक्ति वाचक संख्या की आइड़िंटिटी और एक बनेगी पुलिंग की खा रहा है मतलब सिर्फ एक पुलिंग के अंतरगत आता है और एक ही आप लोग का है तो यह आप लोगों का एक वचन कहलाएगा ठीक है तो यह चीजें आप लोगों को ने ध्यान रखनी है इंपोर्टेंट है फिर आप लोग को मैंने कुछ एक चीज़ें बताई थी जो आप लोग की क्रिया के अंतरगत आप लोग की आती थी कर्मक क्रिया सकर्मक क्रिया खा रहा है यह आप लोग की सकर्मक क्रिया है और वर्तमान काल में आप लोग का क्या है अपूरण वर्तमानकाल है क्यों अपूरण है क्योंकि वो अभी continue process में चला हुआ है उसको अभी खा रहा है उसने उसको खाकर खतम नहीं किया है तो ये चीज आप लोग प्लीज ध्यान पे रखना है तो ये चीज आप लोग को पूछे जाती है संग्या सर्वनाम के अंतरगत जो भी आप लोग को होती है तो ये ध्यान रखना है ये सारी identity यहां पे लिखी हुई है कि संग्या की क्या identity होती है आप लोग की संग्या में क्या क्या आते है तो ध्यान रखना संग्या पद में वचन क्या है उसके कारक कों है क्रिया का उलेक इसमें आप लोंको आता है सरवनाम है सरवनाम में भी वही चीज आती है आप लों यही चीज बता रहा है किया घ्र दोंकि चीज का वर्त आ रहा है तो यह वालगे सब्सक्राइब डारत आप लोगों का दृत्ति यह सारे टॉपिक जितने भी हैं जहां पर यह बताया रखे हैं इनको अच्छे से एक बार फिर से रिवाइस कर ले ना यह सारे कोश्चन आप लों के हो जाएंगे जैसे यहां पर देखिए मोहन सात्मीक अक्षा में पढ़ता है तो मोहन क्या है एक तरह की व्यक्ति वाचक सं अच्छन के बात के जाएं तो विशेशन का मतलब यहां पर संदरता हो रही है किसी का गुण बताय जा रहा है तो राधा बहुत संदर लड़के की और आप लोगसे पूछाआइं बता «ुछ जी का सुदřर है क्या सुदर First Day है और इसमें आप लोगि के क्या रहेगी इसमें जो विशेशता है वो लड़की होने की है अभ्यास प्रशन आप लोग देख सकते हैं इन में से कौन-कौन से बनेंगे वह फुटवाल खेल रहें वह फुटवाल खेलते थे तो इस कोश्चन में सबसे पहले सिंपल सी बात आप लोगोंने ध्यान रखने हैं इसमें कैसे आप आप लोगोंने याद रखना है पहले याद रखना आप लोगोंने खेलते थे खेलते मतलब एक बचन है तो यह तो गलत हो गया क्योंकि यह पुलिंग में आप लोगों का बहु बचन में आएगा तो एक बचन है इसी से पहचान करनी हमेशा आप लोगोंने जब भी करनी ए नद्मान्य, भूथ, इस तरी लेंग, मैं आएंगे, आप लोग के कैritos आप लोग को बता था मैंने, जोवी आप लोग के सरमनाम के इंतरगत, जोभी आप सुलही की रे चेशव व येट्चन लिए तो आप लोग के आपके हो आप लोग का-पॉसरो तो यह एंगर होता कि ज है तब आप लोग को ये दोनों चीज़ें देखनी पड़ी ये वाली है तो यह इंपर्टेंट रहने वाली है नेक्स जैसे आप लोग का है सोनम मधुर गाती है पर यहाँ पर आप लोग तो यही आप लोग के इंपोर्टेंट रहती है इनमें चीज़ी इसके लावा आप लोग का कुछ भी नहीं होगा इस चीज का ध्यान रखना यह चोटी सी थी आप लोग के एक चोटी सी क्लास पर अभी एक और चीज होगी इसमें पढ़ने को यह जो पद प्रीचे होते हैं आप लोग को इस तरह के आते हैं वैसे आप लोग को तो नहीं आने चाहिए एक्जाम में बट फिर भी अगर पूच लिए जाए यह टीजी टी और पीजीटी के पर में मैंने देखने को न आप लोग को आती हैं वैसे एरर्स वगएर आप लोग जो फाइंड आउट करते हैं उसकी बात की जा रही है तो वर्तनी मतलब आप लोग का इसमें लीपी जो आप लोग की होती है इसके चिन्हों को व्याकरण के नियमों के अनुसार करम में लिखना ही वर्तनी कहलाता है लीपी में आप लोग की जो जैसे देवनागरी लीपी है जितने भी आप लोग के चिन्हों है उनको व्याकरण के नियमों के करम में लिखना ही आप लोग का वर्तनी कहलाता है और वर्तनी सवंदी आप लोग की जो एरर्स होती है वो क्या-क्या है सबसे पहले याद रखना सवर सवधी Errors आप लोग कोती है अनुस्वार अनुनासिख जो आप लोगं को बताये थाये कहां कहां से आप लोगं की यह भाजैं आती है भी सद्हिधिया चैंडिया ऐहां स्वर आप लोगके कौन कौन से आती है स्वरों में आकाश hot दिना को श्वर होते हैं रूजा यह अजिक्छ तेया अप लोग उन्य द्हान रखना है कूर यहे ने मैं पॉछण उपर ओल्य इस इवाले चीज़ आप लोगकी बिंदियां पूचे गई है सारे कोशन आप लों के एक्जाम में इनको लिखा है प्रात नहीं होता बिसरक संदी बिसरक वाली मैंने आप लों को बता दी थी प्रात नहीं होता प्राता है होता है नि संधेह नहीं होता नि संधेह होता है। इसके बीच में यह आती है लिजन्जन से स्वंदी आप लों के ये वाले एकठा, एकठा, लक्षमन, लक्षमन, ये वाली सबसे important रहती है, लक्षमन वाली, तो इसमें error दे दी जाती है, हमेशा तो इसको थोड़ा समाइड में रखना आप लोगोंने important है, अमानक रूपी, स्वंधी, अशुधियां कौन सी होती है, बिद्वान, ये वाला, दित्य, वित्य, बुध्धी, बुध्धी, इसमें आप लोग ये मत समझो कि यहां पर इस तरह होने चाहिए थे, ये आप लोगों को बताया गया है, कि इनको अलग जब करते हैं, तो कैसे लिखा जाता है, अमानक, तो अमानक में जा, अगर यहां पर बात की जा रहे ही होती, तो व हमेशा ध्यान लखना, अशोध्य वाक्य बिजली चला गया, बिजली चली गया, राइट होगा ये, मुझे बर्शा रितु अच्छा नहीं लगता, अच्छी नहीं लगती, यहां पर गलती है, ठीक है, वचन सबंदी आप लोगों की अशोध्या है, अशोध्य वाक्य यहा तो यह है, कारक सबंदी, मैं इश्वर की शरद्धा रखती है, तो कारक में में वगयरा आते हैं, तो मैं इश्वर में सबंद रखता हूं, करताने करम को करम के दवारा बोबाले, ठीक है, अशोध्य वाक्य अखवार पर क्या छपा है, अखवार में क्या छपा है, तो यह ह तो यहां पर इंपॉर्टन्ट है इसमें गलती हो जाती है आप अपने को नहीं जानते आप उनको नहीं जानते आप उनको नहीं होता है तो यह 36 गड़ की भाशा है यहां पर यूज नहीं होती है हिंदी भाशा में लोकल लेंग्विज में आप यूज की जाती है अशुद बाके यह नारिया गलत है आपनों की बिशेशन में जो बिंदू बगार लगाते हैं अशुद बाके यह सब बच्चे अच्छा हैं आप लोग के जो हिंदी टोपिक थक तरह से कंपैट आज होचाता है अ अच notor ar लोग को यह बिद आप लोग कोन देखते हैं और कल्म को करेंग्व ऑट न कर और कल इस ताइम पर आप लोगों के कंप्पूटर के लास होगी तो उसका भी ध्यान रखना है आप लोगोंने और ट्राफिक इंस्पेक्टर वाले बच्चे कहे रहे हैं कि आपको कंप्प्यूटर नहीं आएगा बत्य ध्यान रखना आपके स्लेवस में बढ़ा करके उन्होंने लिखा हुआ है word processing word processing का मतलब होता है आप लोग का MS office MS office में आप लोग को Microsoft word अगर Microsoft word की बात की है तो आप लोगों को MS office ही पढ़ना पड़ेगा पूरा साथ में आप लोगों को computer के 4 या 5 extra question आएंगे टोटल लेके रखी 10 question आएंगे तो जो मैंने आप लोगो computer की classes देई हैं 10-15-20 उनको पूरीज देख लो वहां से question आएंगे उसके बाहर question नहीं आता है तो इस चीज़ का मत करिये कि मैं आप लोगो कुछ एक चीज़ें extra पढ़ा रहा हूं ऐसा कुछ नहीं है आप लोगो पहले ही पता है कि मैं exam के level पर ही पढ़ाता हूं exam से बाहर कुछ फाइदा नहीं होता है पढ़ने का और ना ही पढ़ाने का तो आप लोग उस चीज़ को पढ़िए अराम से आप लोगो के paper में आएगा दसवारा नंबर का काफी gap हो जाता है ठीक है और आप लोगो का जो traffic inspector का paper है ये मत सोचना दसवारा हजार बच्चों ने भरा होगा कि at least इसमें भी एक लाख बच्चों ने participate किया होगा चालिस प्लस पोस्टे हैं तो एक लाख से कम बच्चे नहीं होंगे इसमें तो यह चीज ध्यान रखिए तो कल रिजनिंग की class होगी एक चीज का ध्यान रखना एसे लेके जड़ तक की identity रखना याद कहने की बात एवन होता है वी टू कि याद रख लेना यह काम आएंगी आप लों के चीज़े इनको ध्यान में रखेंगे और आप लों का कल मैं reasoning करवा दूंगा तो चोटे-चोटे इसमें मिलते हैं आपकों के धन्यवाद